सत्वा बचन महराजी ने उपदेश दिता के पंजाक कारा दी रहत द्रड करके रखनी है क्योंकि रहत नाम्याच महराजी दे बचन आउंदे ने के रहत पेयारी मुझको सिख पेयारा नाहे सिख पेयारा नाहे मामा रहत पेयारी आहे के खारसा जी मैंनू रहत पेयारी है सिख पेयारा नहीं सिख ओ पेयारा है जिड़ा रहत नू पेयार करता है पंजा ककारां देवेच साथगुरू पात्षा जीने सानू पंज ककार जिडेने केस कंगा, कड़ा, करपान ते कशेरा एक पांच ककार तान गुरू गुबिन सिंग महाराजी ने सानु दिते ने और साथ गुरू पात्षा केंदे ने कि इना पंजानू कदे भी आपने सरीरतों दूर ने करना पहला ककार है केस महाराज केंदे के पाई जेड़े केस ने इना दित उसी कदे बे अद भी ने करनी ने वो जिनने वी रिषिया मुनिया मुहम्मदा पर गंबरादी तस्वीरां देख देयां वो सारी केसा तारीसन किसे ने केस कतल नहीं सन कीते। सद्गुरु पात्षा जी ने वे साणू एक केसा दी दाद बक्षणा कीती है। और किशे वी ता रंदें अंदर केस्ट टाउन दी आ गया नहीं है ना ही हिंदु ता रंदें अंदर ना ही मुसलमान ता रंदें अंदर और सद्गुरु पात्षाजी ने केसा नू महुज़े नाम था ऊ नू दिता है गुर्बानी भी पड़िये ते गुर्बानी दे अंदर भी महाराज के इंदे ने के सावत सूरत दस्तार सिरा के जो मनुक है वो सावत सूरत होना चाहिता है ते उदे सिरते दस्तार होनी चाहिती है दस्वें पात्षा दे एक रोमदा मुल्ग गुरू प्यारियो दो जहान प्या है महराज के बचन अंदा है के दीन दुनिया दरकमंदे आपिरी रुखसारमा हर दो आलम कीमते यकतार मुए यारमा केसा तो सद्गुरू पात्षा जी ने इना प्यार सी महराजी ने केसा देनार के केसा तो साड़े एक तख़त दा नाम भी दखिया गया जेदा नाम है केस गर साहिब तो सद्गुरु पात्छा केंदे के पाई केसानी बेदबी नएं करनी है यह रैत द्ड़ करके रखनी रैत की है रैत जो गुरु दा बचन है जो गुर कहा है सोई पलमान नो जो गुरु ने बचन कर दिता गुरु कहिया साकार कमावो हो गुर की करनी काहितावो हो जो गुरु ने बचन कर दिता ओ रहत है गुर्मुखो ते दूसरा का कार जो है ओ है कंगा सद्गुरु पात्षा केंदे केंदे कंगे नू अपने सिर्दे उपर लगा के रखना है अपने केसा विज लखा के रखना है क्योंके आज आप अक्षी दर्षन की तेने कोई मनुख केस वार्या होवे कंगे देनाड ते ओदे किसां दे विचों चंगे आड़े निकल देने जिसकर करके एक कंगा साड़े केसा नी रखेया भी करदा है सदोकुरु पात्षा ऐवी कहींदे ने जिवेँ एक कंगा टुटे होई केस साड़े सेर्दे वीचे बार कड़दा है आमनोख तु कंगे दे वांगूं छेडे तेरे मानदे विच वकार छे टुटे हूए वकार देना कठे हूए पहने इना वकारा नू तो कठे करके कड़ दे इस करके माराज कई रहतना में विच भी भचने हुंदा के कंगा दोनों वकत कर पाग चुने कर बांद जी कि आई खारसाजी आप जीने दोनों वक्त जेड़ा है वो कंगा करना है तीसरा ककार सद्गुरु पाथशाजी ने सानु कड़ा बखिना कीता है महराज के इंदे ने पई के कड़े नू अपने तो कड़े दूर दें करना पंत दे महान विदवान ग्यानी संथ सिंग जी मस्कीन वो अपनी कथा वेच आम एबचन करेया कर देने के आफ़ता संसार वेच जेड़ियां तुरियां फिर दियाने कई माड़ियां रूहा संसार ते पढ़गदियां फिर दियाने ते ऐसी यह जड़ी यह रूहाने न उख कुछ ना कुछ जगा पाल दियाने टकाना पाल दियाने ते जड़े मनुख डरदे ने उन्हा दे अंदर फिर प्रवेश कर जान दियाने पर जेस मनुख ने अपने हाथ दे विच सर्ब लो दा कड़ा पाया होवे और मुख दे ऊपर ए उन्हारी आत्मा महादा कोई असर नही उन्दा साइंस ते उर्ते विदेखिए ते साइंस कर दिया के लोही दा करा जड़े सरीर दे नार खेंदा है थे इसक अडर्जी मिल दी है साण। ताक भर देए है कड़ा महराजी ने सानू बख्षया के ऐ खालसा जी क्योंकि जदों में असी कोई काम कर देया सज्जे हादे नाल कर देया महराजी कहिंदे जदों तू किते माड़ा काम करेंगा तेनू ओ हाथ वेच पाया कड़ा वेखके तेनू अपने गुरुदी याद आ जाएगे ते और उस माड़े कम नू करुं नू करनतों हाड जावेंगा कड़े दा अर्थ है करना पाँ रोकना आपने हतानू माड़े जगह वालेER पासे जाननो why आकि कड़ा किना है कि अ देने आ है तो इसी आपने हाथ देना है किसे को लेरा नहींुद जाइए किसे को फड़ ना है फड़ना है कि कौड़ा पिछ्चछीं पुरुन कार शार्व पात्चा ने सानु बक्षिश कीं तक करफाण आज कल गुरू पे आ रहे हूं कई केंदेने कि करपान पाँ दी सानु जुरूरत ही नहीं है। जे कोई करपान पावी लेंदा है ते गुर्म को और आतनु टंक के किली दे नाल सोंग जानदा है। दसमें पात्षा ने दसम गरंत महाराजी दी बाणी अंदर लिखना कीता है कि किरपान पान तारियंग करोर पाप तारियंग। पाव यह जो किरपान है यह साड़ी किरपा जमा आन यह साड़ी किरपा भी कर दिया। साड़ी आन साड़ी इज्जत नों भी बचांदी है। संत ग्यानी चरनेल सिंग जी खासा पिंडरावाले मा बुर्ख बचन करेया कर दे सी के पाई कटो काट नौ इंच दी करपान जुरूर पागे रखो। तो आड़े थे किसे ने हमला कर देता है। यह कियां ने गाळवीक पाई दे ने किता कर पाई देने के ता गण बन के कंगा मन लें हिसरो किसे नौ योद». सद्गरू पात्जा केंदेने कि ow खालसाजी तुसी करपान तारी होना है, alligator शस्तर तारी होना है। महराजी दे बचंप्ण पडो। महराज आप केंदेने के बिना तेक के संग दौन आदेदारे के एह खाल साजी बिना शस्तरतों ते बिना केसातों मेरे दर्शन करनें दू लब ने सद्गुरु पात्षाजी ने शिक्रपान नू आपां गुर्म को जबानी पड़ देया ना सब तो पहला अरदास दे विच बचना आउंदा है के प्रिथम अप गवती से मरका है के पहला माराजी ने शस्तर दी पूजा किती है तुसीं किसे भी तखते चले जाओ केसगर सहब अकाल तक सहब चले जाओ किसे भी तखते चले जाओ ओ थे जो शस्तर ने शिरी गुरु गरंस माराजी तो उच्चे परकाश कीते हुए क्योंकि महाराजी ने इना नुक्या सैफ सरोही सै थी यह हमारे पीर। पाथ पढ़ देयां ओदेवेचवी मारा लिख देने के खडग केयत मैं सरन तेहारी आप हाथ दे लिहु उबारी के मेरी रख्या करनी करू दसम गरंती जदो बसी बाणी पढ़ देया ना गुर्मको ते सद्गुरु पात्षा ने बेयंत बाणी दसम गरंत महाराजी दे माराजी कही जगा बचन कर देने ने गजस करके माराजी ने एक कार सानू बख्षणा कीता सानू किरपार ते पन्यवा कार सद्गुरु पात्षा जी ने सानू बख्षए воды कशेरह पाव के आए खारसा जी, जो एक कशेरह ता नू कर आठ जातते साथ दी निशानी है पाई नांद लाल सिंग जी ने वी ए बचन कीता है के निशान ए सिखी इंपंज हाफ हरगस ना बाशुत इंपंज मुआफ कड़ा कारदो काच कंगा बिदा बिला केज हेच अस्त जुमला निशान के दे पही ये तो आडेकुड ए शस्तर नहीं त इसी केसलक टल किते होएं ते साथ जानेयों तुसी फिर नरकादेपागी बनोंगे सो घुरमोको शबूरुवपात्षया जी ने बचस क होड़ा कीते ने पर आज सानू इना पंजह कारदि रहत पो लगही है अ आज सानू ए नहान उन्हाने पांच कक्यां दी एम्यत ही बदल के राख दीती है गुरू पे आरेयों सद्गुरू पात्षा जी ने पांच ककारां दी र्यात दिड़ करके रखन वास्ते सानु हुक्म कीता है आम तौरते कई वार असी देख देया के कईयां दी जदो करपान देख जान दी याना ते ओ फिर खान पिन लग जान देने ओ कहिंदे के साधी करपान देख गई है अम्मर्त तुट गया गुर्मखो करपान दिगन दे नाल अम्मर्त नहीं तुटदा शेक तरम दे अंदर तौर अडे जेकर तिनक कार कंगा कणा ते करपान ये जेकर तौर अडे कुण विसर जान ते खाल साजी कपरां दिगन लोड ने अम्मर्त नी तुटदा उन्हीं देर तक तुसी खाना कुझ नहीं जात तक तुसी अरदास करके दुज्जा ककार नहीं पालेंदे कडा नहीं पालेंदे कंगा नहीं पालेंदे करपान नहीं पालेंदे अरदास करके उन्हीं देर तक मुख वेच पानी तक कोट भी नहीं पाना तो जे किते साड़े कृडों कषेरा विसर जावें कई वार कषेरा पएंदे यां 2 लता विचो निकल जानते तो मार है केंदे एतेवी अमड नीच उटदा ए दी अर्दास फिर तूसी निदीक कर सकादे ए दी अर्दास फिर गरंथी सर्ण करेगा वो जे कृडों गुरद्व ते ना ही ओधी अर्दास ग्रंथी सिंग कर सकता है ओधी अर्दास वास्ते फेर तवा नू पांज सिंगा दे कोड़ हाजर होना पैना है उना कोड़ जाके अपनी पोल जो है वो बक्षानी पैनी है इस करके सत्वा बशंग सत्गुरु पात्षा जी ने साड़ेनाड ए करके रखना है